कॉम्बिनेशंस ऑफ रजिस्टर्स। तो कॉम्बिनेशंस इसलिए लिखा कि दो अलग-अलग तरह के जो इंपॉर्टेंट टाइप के हैं, जो वेल डिफाइंड है, वो क्या है, सीरीज एंड पैरेलल। तो सबसे पहले हम लोग सीरीज कॉम्बिनेशन की बात करते हैं कि सीरीज कॉम्बिनेशन में होगा क्या। देखिए, आपने पढ़ा हुआ है, बहुत लोगों को समझ आया होगा, बहुत लोगों को नहीं भी समझ आया होगा। तो अगर हम लोग सबसे पहले सीरीज कॉम्बिनेशन पे जाते हैं तो formula R one plus R two plus R three ऐसा हो जाता है। बट ऐसा होता क्यों है वो समझना ज़रूरी है, तभी हम अच्छे न्यूमेरिकल्स लगा पाएंगे। और क्लास ट्वेल्थ में भी ये है, अभी क्लास टेंथ में हम लोग पढ़ रहे हैं। तो देखिए, जैसे तीन रजिस्टर हमने लिया, R one, R two and R three, इन तीनों को कनेक्ट कर दिया। और कनेक्शन का एक बड़ा स्पेशल पैटर्न है, एक तरीका कि भाई आर वन को are to से, are to को आर थ्री से, इस तरह से कनेक्ट किया। तो अगर इस तरह का कॉम्बिनेशन, इसको सीरीज कॉम्बिनेशन कहते हैं। तो कब तक आप इस तरह इस तरह कहते रहोगे? कुछ टेक्निकल वर्ड्स तो होने चाहिए, कुछ पॉइंट्स तो होने चाहिए, तब आप बता पाओ कि यार अच्छा सीरीज में ऐसा होता है। वही चीज़ समझना है जब इसको हम लोग डिराइव करेंगे। तो एक्चुअली जो हम लोग फॉर्मूला लिखते हैं, मतलब कॉम्बिनेशन मतलब हम लोग इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस पे जाते हैं, कॉम्बिनेशन मतलब इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, वो है क्या वो समझना पड़ेगा। तो देखिए, अगर हम लोग ऐसा एज्यूम कर लें कि equivalent resistance between A and B, अगर ये पॉइंट ए और ये पॉइंट बी, अगर ए और बी के बीच का अगर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आर है, ठीक है, तो हम लोग आर को क्या लिखते हैं, R one plus R two, यहाँ तक आप सबको पता है, आर थ्री। अब हमें समझना है कि ये आता क्यों है, कैसे आता है और उसके बाद क्या-क्या और कर सकते हैं। तो देखिए, हमने इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आर एज्यूम कर लिया, तो यहाँ पे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस तक पहुंचने से पहले एक इक्विवेलेंट सर्किट की बात होगी। तो देखो, दो सर्किट दिख रहा है, मान लो ये सर्किट वन है and this one is circuit two. यहाँ पे मैंने एक ही रजिस्टर लगाया हुआ और उसको आर एज्यूम कर लिया। इक्विवेलेंट जो रेजिस्टेंस लिखना था हमें इस कॉम्बिनेशन के लिए लिखना था, मैंने इन दोनों एंड पे जिन दो पॉइंट्स के बीच में हमें रेजिस्टेंस चाहिए था, मैंने एक बैटरी कनेक्ट कर दिया है जिसका पोटेंशियल डिफरेंस we है, ठीक है। अब मैंने एक दूसरा सर्किट बनाया, वहां पे भी यही वी लगा दिया, वहां पे भी यही वी लगा दिया। दोनों एक जैसा सर्किट दिख रहा है, मतलब मिलता जुलता, आइडेंटिकल तो सवाल ही नहीं है। यहाँ पे तीन रजिस्टर्स है, वहां पे अकेला है। क्या हम लोग कह सकते हैं कि circuit two is equivalent to one? जब भी इक्विवेलेंट कहने की बात आती है, अब देखिएगा क्या करना है, दो चीज़ों से देखते हैं। एक तो ये इनपुट ठीक है, तो दोनों जगहों पे अगर इनपुट की बात करें आप, वो एक जैसा है। आउटपुट जब देखेंगे, मतलब जो आउटकम क्या है इस इनपुट का, वो करंट से मेजर कर सकते हैं हम यहाँ पे। तो आई लिखते हैं, और भी हीट से कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, बट जो सिंपलेस्ट तरीका है जो आपको सिखा देगा, समझा देगा। तो आई यहाँ पे क्या लिख दिया हमने, अगर यहाँ पे भी आई है, इनफैक्ट मैं ऐसा कहूँ I one I two, if I one equals to I I two then two is equivalent to one. अगर मैं ऐसा लिख दूँ, यहाँ पे आई लिख दूँ I one और यहाँ पे आई टू लिख दूँ, तो हमें ये लिखना पड़ेगा if I one equal to I two then circuit two is equivalent to is equivalent to one, ऐसा लिख सकते लिख सकते हैं। यहाँ तक समझ आ रहा है? तो अगर ये सर्किट ए के इक्विवेलेंट हो गया, ठीक है, if circuit two is equivalent to circuit one then R is equivalent to this combination. यहां तक समझ आ रहा है? अब मैं ऑफिशियली इसको तरीके से कह सकता है, यस ये जो आर है this is the equivalent resistance for given combination. यहां तक समझ आ रहा है? तो ओम्स लॉ से यहां पे मैं एक इक्वेशन लिख दूंगा, वी को क्या लिखूंगा, I R. थोड़ा टाइम लगता हुआ दिखेगा बट यहाँ से क्लैरिटी आएगी कॉन्सेप्ट में, और क्लैरिटी आएगी तो आप समझ पाओगे कि भी है क्या इसके बाद कहानी। ठीक है, तो यहाँ पे I R, अब देखो आई, तो अब देखो एक रेजिस्टेंस, अब करंट क्या होता है, rate of flow of charge with respect to time. अगर एक मोटे तौर पे देखें तो करंट क्या है, फ्लो ऑफ चार्ज, उसके रेट को जो लिखते हैं वही करंट हो जाता। कन्वेंशनल करंट हम लोग पॉजिटिव टू नेगेटिव लिखते हैं, ठीक है। एक्चुअल में क्या होता है, negative to positive electron move कर रहा होता है। ये भी हम लोग लोगों ने डिस्कस किया हुआ है डिटेल में करंट में, जब हमने शुरू किया था, जो फर्स्ट लेक्चर इस चैप्टर का है। तो यहाँ पे देखो करंट किसी चीज़ का फ्लो है, किस चीज़ का, चार्ज पार्टिकल्स का। तो यहाँ पे इस पूरे सर्किट में, यहाँ पे इस पार्ट में देखो बिटवीन ए एंड बी कहीं पे कोई सोर्स या सिंक नहीं है। सोर्स या सिंक नहीं होने का मतलब ना तो एक्स्ट्रा चार्ज आ सकता है, ना तो एक्स्ट्रा चार्ज रुक सकता है वहाँ पे। समझ आ रहा है? मतलब अगर यहाँ पे आई है तो यहाँ पे भी आई होना चाहिए, यहाँ पे भी आई होना चाहिए। मतलब सबसे पहला पॉइंट हम लोग रेजिस्टेंस सीरीज कॉम्बिनेशन के लिए क्या लिख सकते हैं कि current through all the resistors, current through all the resistors connected in series will be equal. ये पहचानने का तरीका होगा series combination and parallel combination को। तो सबसे पहला पॉइंट कि करंट इक्वल होगा जितने भी रजिस्टर जो सीरीज में कनेक्टेड है। यहां तक समझ आया? दूसरा क्या होगा, अब देखो current equal, resistance different different है, तो यहां पे इन सब के लिए जो पोटेंशियल डिफरेंस आएगा अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ वो क्या आएगा, वी वन, तो यहाँ पे I R one, V two I R two and V three I R three लिख सकते। तो इन सबको जो पोटेंशियल डिफरेंस मिला वो इस बैटरी की वजह से मिला। तो ये V जो है ये इन तीन जगहों पे डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, ये V जो है ये इन तीन जगहों पे डिस्ट्रीब्यूट हुआ। अगर पांच रजिस्टर्स होते तो उन पांच पे डिस्ट्रीब्यूट होता, ठीक है, यहां तक समझ आया। तो I दूसरा distribution of distribution of potential difference. In fact हम लोग ऐसा लिख सकते हैं यहां पे V equal to V one plus V two plus V three. अब from equation one we have I R, I R लिख दिया हमने। वी वन को क्या लिखेंगे, I R one, तो I R one लिख देंगे आप, plus I R two plus I R three. In this way हमारे पास ये फॉर्मूला आता है R R one plus R two plus R three. This is the formula for the series combination of resistors. लिख सकते। तो अब इसको देख लीजिए, समझ लीजिए, और यही चीज़ अभी क्लास टेंथ में पढ़ रहे हैं, एग्जैक्टली ये चीज़ क्लास ट्वेल्थ में पढ़ना पड़ेगा, यही कॉन्सेप्ट। तो आप देखना, समझना इसको। तो ये सीरीज कॉम्बिनेशन हुआ। सीरीज कॉम्बिनेशन में कैसे आउटकम आता है, क्या इक्विवेलेंट सर्किट होता है, तो हमें ये दो पॉइंट्स याद रखने हैं कि करंट का इक्वल होना है सभी में, जितने भी रजिस्टर सीरीज में कनेक्टेड हैं, और क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पीडी मतलब पोटेंशियल डिफरेंस, वहां से हमें ये आंसर मिल गया। तो ये फॉर्मूला, ठीक है। तो सीरीज कॉम्बिनेशन क्या हुआ आपके समझ आ गया। अब इसके बाद हम लोग पैरेलल कॉम्बिनेशन देखेंगे, ठीक है।